नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परीचे दोस्तु पस्तितूँ। आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्तोपून जानकारियों को लेकर के, जहां दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है मखाना खाने के प्वाइदे। मखाने देखने में तो गोल मटोल सुखे दिखाई देते हैं परिहकई और शद्य गुनों से भरपूर होते हैं हमारे स्वास्थे को तंदुरूस्त रखने में मदद करते हैं मखानों का प्रियोग हम भोजन में भी कर सकते हैं मखाने में प्रोटीन और कार्बोहाइडरेट भ फुटकारा मिलता है मखाना हम खाते रहते हैं उपवास में अक्सर खीर के रूप में या फिर नमकीन भूने हुए नमकीन के रूप में हम खाते हैं मखाना कमल का बीज नहीं होता है इसकी एक अलग प्रजाती है यह भी तालाबों में ही पैदा होता है लेकिन इसके पोधे ब पिहार के मिथलांचल में होती है मखाना दो देवताओं का भोजन कहा गया है उपवास में इसका विशेश रूप से उपयोग होता है पूजा एवम होण में भी यह काम आता है इसे औरगेनिक हरबल भी कहते हैं क्योंकि बिना किसी रासाइनिक खाद या किट नाशकों के उप इकांशतह ताकत के लिए दवाएं मखाने से बनाई जाती हैं केवल मखाना दवा के रूप में प्रियोग नहीं किया जा सकता है इसलिए इसे सहयोगी आयरुवेदिक और श्रधिवी का सकते हैं आप इसके और श्रधिय गुनों के चलते अमेरिकन हरबल फूड प्रोड़क एसोसियेशन द्वारा इसे क्लास वन फ्रूड का दर्जा दिया गया है यह जिन अतिसार लिकोरिया शुक्रानों की कमी इत्यादी में उप्योगी है इसमें एंटियोक्सिडेंट होने से यह स्वसंत अंत्र मूल जनन तंत्र में लापदायक है यह बलड प्रेशर एवं कमर तथा घुटनों के दर्द को नियंत्रित करता है इसके बीजों में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा कैल्सियम एवं फासफुरस के अतिरिक्त कैरोटीन लोहा निकोटीन अमल एवं विटामीन बीवन भी पाया जाता है मखाने में 9.7% आसानी से पचने वाला प्रोटी 76% कार्बोहाइडरेट 12.8% नमी 0.1% वसा 0.5% खनीज लवन 0.9% फासफुरस एवं प्रती 100 ग्राम 1.4 मिलिग्राम लोहपदार्थ मोजूद होता है अब हम जानते हैं मखाना बनाने की विधिकों मखाने उथले पानी वाले तालाबों और सर्वरों में पाया जाते हैं मख मखाने की खेती के लिए तापमान 20-25 डिग्री सेलसियस तथा सपेक्षिक आदरता 50-90% होनी चाहिए मखाने की खेती के लिए तालाब चाहिए होता है जिसमें 2-5 फिर तक पानी रहे इसकी खेती में किसी भी प्रकार की खाद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है खेती के बीज बोय जाते हैं बुआई के महिने दिसंबर से जनवरी के बीच होते हैं बुआई के बाद पोधों का पानी में ही अंकुरन और विकास होता है इसकी पत्ती के डंठल एवं फलों तक पर छोटे-छोटे काटे होते हैं इसके पत्ते बड़े और गोल होते हैं और हरी प् फूल पौधों पर कुछ दिन तक रहते हैं। फिर ये पानी की सतह के नीचे डूब जाते हैं। लकड़ी के होँ थोड़ों से पीड़ते हैं तो गर्म बीजों का कड़क खोल फट जाता है और बीज फट कर मखाना बन जाता है। रगड़ कर साप किया जाता है और पॉलिथिन में पैक कर दिया जाता है। बच्चों से लेकर बुढ़े लोग भी इसे आसानी से पचा लेते हैं। इसका पाचन आसान है इसलिए इसे सुपाच्य कह सकते हैं आप। इसके अलावाब फूल मखाने में एस्ट्रीजन गुण भी होते हैं जिससे या दस्त से राहरत देता है और भूख में सुधार करने के लिए मदद करता है। एंटी एजिंग गुणों से ये भरपूर होता है। मखाना उम्र के असर को भी बेअसर करता है यह नट्स एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण उम्र लॉक सिस्टम के रूप में कारे करता है और आपको बहुत लंबे समय तक जवाँ बनाता है। मखाना प्रेमेचोर वाइट हेयर जुर्नियां और एजिंग के अन्य लख शणों के जोखिम को कम करने में मदद करता है। डाइबिटेज रोग्यों के लिए ये फायदे मन्द होता है। डाइबिटेज जयापचय विकार है जो उच्चरक्त शरक्रा के स्तर के साथ होता है। इससे इंसुलीन हर्मोन का स्त्राव करने वाले अन्य आश्य के कारे में बाधाउत्पन होती है। लेकिन मखाने मीठा और खटा बीज होता है और इसके बीज में स्टार्च और प्रोटीन होने के कारण यह डाइबिटेज के लिए बहुत अच्छा होता है। किड्नी को ये मजबूत बनाए रखता है। मखाने का सेवन किड्नी और दिल की सेहत के लिए फायदे मंद है। फूल मखाने में मीठा बहुत कम होने के कारण यह स्प्लीन को डिटॉक्सिफाई करने, किड्नी को मजबूत बनाने और बलड का पोशन करने में मदद करता है। साथ ही मखानों का नियमित सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर सेहत मंद रहता है। दर्द से छुटकारा दिलाए। मखाना कैल्शियम से भरपूर होता है, इसलिए जोडों के दर्द विशेश कर अर्थराइटिस के मरीजों के लिए इसका सेवन काफी फायदे मंद होता है। साथ ही इसके सेवन से शरीर के किसी भी अंग में हो रहे दर्द जैसे कि कमर दर्द और घुटने में हो रहे दर्द से आसानी से रहत मिलता है। निंद ना आने की समस्या से भी ये छुटकारा दिलाता है, मखाने के सेवन से तनाव कम होता है और निंद अच्छी आती है, रात में सोते समय दूद के साथ मखाने का सेवन करने से निंद ना आने की समस्या दूर हो जाती है, कमजोरी को भी ये दूर करता है, मखाने का नियम प्रेगनेंट महिलाओं और प्रेगनेंसी के बाद कमजोरी में हैसूस करने वाली महिलाओं को मखाने का सेवन करना चाहिए मखाना का सेवन करने से शरीर के किसी भी अंग में हो रही दर्द से रहत मिलता है मखाना का सेवन करने से शरीर में हो रही जलन से भी आपको शांती मिल जाती है रहात मिल जाती है मखाना को दूद में मिलाकर खाने से दाह यानि की जलन में आराम मिलता है छेमा खानों के सेवन से दुरबलता मिटती है तथा शरीर पुष्ट होता है विर्य की कमी, मरदाना, कमजोरी, शुक्र मेह में इसे हलवे के साथ खाना चाहिए आटे, घी, चीनी के हलवे मखाने में डाल कर खाने से गरभाशे की कमजोरी और प्रदर की समस्या दूर होती है तो देखा दोस्तों आप सभी ने हम आज आप सभी के लिए लेकर के आए थे मखाने से जुड़ी हुई जानकारियों को अगर आप मखाने का सिवन करते हैं तो इन सारी बिमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली कड़ी में हम आप सभी से जुणेंगे कुछ एक और बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धनिवाद नमस्कार दोस्तों